कई बार ऐसा होता है कि बैठे बैठे आपका पैर अचानक से सूझाता है यानि सुन पर जाता है जिससे कारण आपके पैरों में काफी और सूहने दर्दोना शुरू हो जाता है और आपको सही तरीके से चलने फिलने में काफी दिक्कत होगा सामना भी करना पड़ता है हाला कि एक को सेकिंड या मिनट तक ही रहता है लेकिन आप हमेशा यही सोचते हैं कि आपके पैर सोने का असली कारण आपका एक जगा कई घंटों तक बैट ना होता है लेकिन आपने कभी इसकी असली वज़र जानने की कोशिश की है अगर नहीं जानते तो आज हम आपको इस वीडियो के जड़ले बताएंगे कि पैर सुन होने के असली वज़र क्या होती है तादि आपको इसकी वज़र से रूबरू भी करवाएंगे आये जानते हैं इसके बारे में जिया अगर आपके पैर अचानक सुन पढ़ जाते हैं तो इसका मतलब आपके पैर में ब्लड सर्कुलेशन सही तरीके से कारें नहीं कर पारा जिसके कारण आपके पैर में अचानक से सोच जुन जुनाहट और अजीव से पिन या फिर सुई चबने जैसी समस्या हो सकती है। इसके अलावा अगर आप एक ही तरह के पोजिशन में बैठे रहते हैं तो इससे आपके पैर के उस हिस्ते के नर्वस में दिरे दिरे दबाव पढ़ना शुरू हो जाता है जिससे करण आपका पैर अचानक सुन पढ़ जाता है और आपको काफी और जोने रत का स्नामना भी कर पढ़ना पढ़ता है बैठर होगा आप लगता एक ही जगा यानि एक ही जगा पर अपने पैर को दबाव ना दे तो वहीं आगे आपको बताते चले कि हमारे सरीर में माइलिन के नाम से एक सफेद रंगे परदाद द्वारा बनाई गई नर्वस की कोशियर फाइवर के जिल मौचुद होती है अगर आइस पर दबाव पढ़ता है तो इसकारण आपके मस्तिक सक्की नसों में बर्पूर मातर में आक्सीजन और रग्त नहीं पहुंच पाता जैसे कारण आपका पैर अचानक से सुन पढ़ जाता है तो बैतर होगा इसका खास ख्याल रखें तूरन है दग्सी रानिके रिपोर्ट